आज मैं आपके लिए Rawa Milk Cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो देखिए कितना स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना है और खाने में भी बिल्कुल वैसा ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel Hunger Kitchen. तो चलिए हम प्रोसेस जान लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल और इजी है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक बाउल की ज़रूरत है। तो उस बाउल में हम दो कप सेमोलिना या फिर रवा दे देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप जैसा चीनी यूज़ किया है और दो पिंच नमक और यहाँ पे मैंने आधा कप रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। तो ये मेरा वीडियो स्किप हो गया था, तो इस इतना मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। तो आप घी भी दे सकते हैं पिघला कर या फिर बटर भी दे सकते हैं। यहाँ पे मैं एक चम्मच जैसा बेकिंग पाउडर दूँगी और वन बाय फोर्थ चम्मच मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा का यूज़ करूँगी। तो मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट का यूज़ किया है। अगर फ्रेश कोकोनट हो तो आप ले सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर दे दिया है। दो से तीन चम्मच आप मिल्क पाउडर यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पे मैं एसेंस दे रही हूँ, ये भी ऑप्शनल है। यहाँ पे अब मैं दही का यूज़ करूँगी। तो मैंने यहाँ से दो से तीन चम्मच दही का यूज़ किया है। देखिए, अभी इसको एक्टिवेट करने के लिए जो बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और दही सबको एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा हम विनेगर दे देंगे। तो आप सोच रहे होंगे विनेगर से खट्टा हो जाएगा। जी नहीं दोस्तों, खट्टा बिल्कुल भी नहीं होगा। एक चम्मच जैसा विनेगर दे दीजिएगा। अब हम कुछ भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ हम यहाँ पे दूध का यूज़ करेंगे। और दूसरी तरफ मैंने देखिए कढ़ाई में नमक दे दिया है। तो आज मैं ओवन के बिना ही बनाऊंगी। तो अच्छी तरह से थोड़ा-थोड़ा ज़रूरत के हिसाब से हम दूध मिलाकर बैटर को तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमने नमक दे दिया है, प्रीहीट हो रहा है, तो तब तक हम बैटर को भी तैयार कर लेते हैं। जितना ज़रूरत लगे उतना हम दूध का यूज़ करेंगे। तो ओवन के बिना भी cake बहुत ही अच्छा होता है। इस तरह आप अगर नमक में ऊपर नमक को प्रीहीट करके ऊपर से आप ऐसा cake बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है, फ्लफ़ी भी होता है, स्पंज भी होता है। देखिए बैटर तैयार हो चुका है। अगर आपको लगे बैटर थोड़ा गाढ़ा है, थोड़े और दूध की ज़रूरत है तो आप दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच जैसा घी दे दिया है, तो इससे बहुत अच्छा एक फ्लेवर आएगा।
तो मुझे लगा बैटर थोड़ा गाढ़ा है, इसलिए मैंने बहुत थोड़ा और दूध यहाँ पे दे दिया है। आप ज़रूर से ऐसे घर में बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बहुत ही ज़्यादा उन्हें पसंद आएगा। तो मैंने अभी यहाँ पे cake टिन तैयार कर लिया है, थोड़ा सा मैदा छिड़क दिया है चारों तरफ, थोड़ा सा घी लगाकर अब बैटर को हम यहाँ पे दे देंगे। वैसे भी सूजी बहुत हेल्दी भी होता है और मैदे से बेहतर होगा आप अगर सूजी से cake बनाएं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है और हेल्दी भी होता है। चलिए हमारा cake टिन भी रेडी हो चुका है। अब नमक को चारों तरफ फैला लेंगे और ठीक बीच में हम cake टिन को रख देंगे। अभी इसे किसी भी प्लेट से हम अच्छी तरह से ढक देंगे ताकि भाप जो है बाहर ना निकले और 20 से 25 मिनट तक हम लो टू मीडियम फ्लेम में पकने देंगे इसे। इसे बनने में ठीक 25 मिनट का समय लगता है। तो देखिए cake तैयार हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया बना है cake. चलिए आप अभी इसे काट कर अपने मनपसंद का पीस बना लेंगे, जैसा आप इसे काट कर जिस तरह के शेप का खाना चाहते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे ज़रूर से घर में बनाइए और मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी please like share and subscribe कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर पसंद आ रहा हो तब भी कमेंट कीजिए, अगर पसंद नहीं भी आ रहा हो तब भी कमेंट कीजिए। तो मैं अभी इसे सर्व करके दिखा देती हूँ। तो देखिए कितना जालीदार और कितना फ्लफ़ी बना है। चलिए दोस्तों, घर में बनाइए, सबको खिलाइए और इतना मेहनत से हम लोग वीडियो बनाते हैं, प्लीज़ एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो बनता है ना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.